जय माता दी दोस्तों, आप देख रहे हैं asardar totke. आज मैं आपके लिए एक महत्वपूर्ण टॉपिक लेकर आया हूँ टाइप 1 डायबिटीज़ के विषय में। टाइप 1 डायबिटीज़ के रोगी इस तरह घटाए अपना वजन। इसे जानने के लिए कृपया हमारी वीडियो को देखते रहिए। सबसे पहले मैं आपको बताना चाहूँगा कि अगर आपने हमारे यूट्यूब चैनल asardar totke को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि इस चैनल पर हम आपकी हेल्थ से संबंधित सभी ज़बरदस्त टिप्स लेकर आते हैं, जिससे कि आप अपने लाइफ को सुखमय बना सकते हैं और सुखमय जीवन जी सकते हैं। अब मैं बात करूंगा टाइप 1 डायबिटीज़ के रोगी इस तरह घटाएं अपना वजन। टाइप 1 डायबिटीज़ के रोगियों के लिए मोटापा बहुत ही खतरनाक स्थिति है। कई बार डायबिटीज़ में मोटापा हो, होने से जान जाने का भी खतरा होता है। मोटापा खुद में एक गंभीर बीमारी है। ऐसे में अगर डायबिटीज़ के साथ मोटापा हो तो इसका खतरनाक होना लाजमी है। ऐसे में टाइप 1 डायबिटीज़ के रोगियों को कई गंभीर बीमारियां होने की आशंका भी बराबर बनी रहती है। टाइप 1 डायबिटीज़ के मरीजों को अपने वजन को नियंत्रित करने के लिए खास ध्यान देना चाहिए। मधुमेह से पीड़ित रोगियों को अक्सर वजन बढ़ने से तनाव होने लगता है, जो कि उनके लिए हानिकारक है। टाइप 1 डायबिटीज़ से पीड़ित व्यक्ति के लिए वजन कम करना किसी चुनौती से कम नहीं है, लेकिन यह नामुमकिन भी नहीं है। आइए जानते हैं कि टाइप 1 डायबिटीज़ के मरीज कैसे अपना वजन को कम कर सकते हैं। टाइप 1 डायबिटीज़ को वजन कम करने के लिए ज़रूरी है कि खान पर पान पर ध्यान दें। इससे शरीर की कैलोरी की मात्रा कम रहेगी, जिससे शुगर लेवल को कंट्रोल किया जा सके। टाइप 1 डायबिटीज़ रोगियों को ऐसा भोजन करना चाहिए जिससे उन्हें प्रोटीन, कैल्शियम और अन्य पोषक तत्व तो मिलते रहें, लेकिन शुगर लेवल भी नियंत्रित रहे। टाइप 1 डायबिटीज़ से पीड़ित मरीजों को एक दिक्कत होती है कि उनका वजन कभी भी बढ़ने लगता है और कभी भी घटने लगता है। ऐसे में प्रतिदिन दिनचर्या में व्यायाम को शामिल करना चाहिए, जिससे आपका वजन नियंत्रित रह सके। टाइप 1 डायबिटीज़ के रोगियों का शुगर लेवल हमेशा कम होना चाहिए। इसके लिए महीने में 2 बार वजन ज़रूर मापें। साथ ही शुगर लेवल कंट्रोल करने के लिए आपको नियमित रूप से रक्त जांच कराएं। अब ये नहीं कि एक ही दिन में पूरी कैलोरी कम करें, इससे आपको फ़ायदे के बजाय नुकसान हो सकता है। ऐसे में आप प्रतिदिन थोड़ी-थोड़ी कैलोरी कम करें, इससे आपको बहुत अधिक महसूस भी नहीं होगा और आप आसानी से अपना वजन कम कर पाएंगे। टुकड़ों में भोजन करें। ये नहीं कि आप वजन कम करने के लिए बहुत सारा नाश्ता कर लिए और दिन का खाना नहीं खा रहे हैं, इससे आपको नुकसान होगा। टाइप 1 डायबिटीज़ को ज़्यादा देर तक खाली पेट नहीं रहना चाहिए, बल्कि सही समय पर दवाइयाँ लें और थोड़ा-थोड़ा हर घंटे के अंतराल पर खाएं।
आप खाने में पनीर, दही, टोंड दूध लें, लेकिन इसमें चीनी का इस्तेमाल बिल्कुल ना करें। इसके साथ ही जूस के बजाय फलों को खाएँ, सूप लें अथवा अधिक से अधिक पानी पिएँ। आप पराठे के बजाय चपाती खाएँ, लेकिन बिना घी की। सब्जियों में हरी सब्जियों की मात्रा अधिक खाएँ। आप सलाद में ऐसी चीज़ों को रखें जिनमें शुगर न, नहीं हो, प्रोटीन विटामिन अधिक हो। खाना रात में जल्दी खाएँ और खाने के बाद टहलना ना भूलें। दिन में 15-15 मिनट के लिए दो तीन बार ज़रूर टहलें, हल्के फुल्के व्यायाम भी करते रहें। आप किसी अनुभवी डाइटिशियन से अपना शुगर फ्री और लो कैलोरी युक्त डाइट प्लान भी बनवा सकते हैं, इससे आपको बहुत अधिक फ़ायदा होगा। आप अपने डॉक्टर के संपर्क में लगातार रहें। यदि तमाम कोशिश कोशिशों के बाद भी आपका वज़न नियंत्रित में नहीं आ रहा है तो डॉक्टर से जांच कराते रहें। यदि आप अपने डॉक्टर और डाइटिशियन के दिशा अनुसार चलेंगे तो निश्चित तौर पर आप टाइप 1 डायबिटीज़ को तो कंट्रोल कर ही लेंगे, साथ ही आपको वज़न कम करने में भी बहुत आसानी होगी। तो ये थी दोस्तों कुछ टिप्स हमारी तरफ से जो कि टाइप 1 डायबिटीज़ के मरीज अपना वजन इनका उपयोग करके अपने वजन को कम कर सकते हैं या अपने वजन को कंट्रोल कर सकते हैं। तो ये थी दोस्तों हमारी वीडियो टाइप 1 डायबिटीज़ के रोगी इस तरह घटाएं अपना वजन। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे या इससे आपको कोई जानकारी प्राप्त हो तो प्लीज़ आप हमारी वीडियो को लाइक व शेयर करना ना भूलें। इसके साथ साथ आप हमारे यूट्यूब चैनल asardar totke को सब्सक्राइब करना ना भूलें, क्योंकि इस चैनल पर आपकी हेल्थ से संबंधित हम ज़बरदस्त टिप्स लेकर आते हैं, जिससे कि आप अपने लाइफ को सुखमय बना सकते हैं और सुखमय जीवन जी सकते हैं। धन्यवाद दोस्तों।